तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूं जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, खुश होंगे, सेफ होंगे एंड सबसे अहम बात अपने अपने घरों में होंगे। और आज की इस वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि आप लोग Business Loan किस तरीके से ले सकते हो। अब जैसे कि आपको पता है कि लोन तो हर किसी का हर किसी को मिल जाता है। जैसे कि बात करते हैं पर्सनल लोन की, जो कि मिडिल क्लास फैमिलीज़ में और सैलरीड बेसिस लोगों को सबसे ज़्यादा नीड होती है। पर्सनल लोन की जो आज के टाइम पर जो अमाउंट और इसकी जो डिमांड है वो आज भी बहुत ज़्यादा है लोगों के लिए। हाँ, अमाउंट भले कम चाहे ज़्यादा मिल जाए, बट डिमांड तो दिन पर दिन इंक्रीज़ हो रही है, क्योंकि जिस तरीके से इन्फ्लेशन बढ़ रहा है और जैसे कि अभी आपको पता है इतनी बड़ी क्राइसिस आ गई है, तो उसके बाद तो लोगों की जो है नीड बढ़ी चुकी है और तौर पे। तो ऐसे में लोन ही उनका एक तरीके का सहारा है, क्योंकि ना उनके पास जॉब्स है ना बिजनेस है। लेकिन आप जो है शायद उसमें एक अच्छा सा योगदान कर सकते हो अगर आप लोगों के दिमाग में कोई आइडियाज़ आ रहे हैं या फिर अगर आप लोग कोई छोटा छोटा मोटा सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस करना चाहते हो तो आप लोग Business Loan ले सकते हो। जी हाँ, Business Loan के लिए आपको पता है कि अगर आपको आज के डेट में जैसे सबकी कंडीशन है, आपकी भी वैसी कंडीशन है, आपकी भी वैसी सिचुएशन है, तो पैसे तो आपके पास भी नहीं होंगे किसी भी बिजनेस को करने के लिए। और पैसा उतना ही ज़्यादा फैक्टर करता है जितना ज़्यादा आपको पता है कि जितना बिजनेस को ग्रोथ करने में टाइम लगता है। तो ऐसे कंडीशन में अगर आपको पैसे की ज़रूरत है, छोटा चाहे बड़ा जितना भी चाहिए, तो उसके लिए आप लोग Business Loan ले सकते हो। अब बात कर रहे हैं Business Loan तो आपको बैंक ही देगा। तो आज हम किस बैंक की बात करने वाले हैं? आज हम बैंक की बात करेंगे बैंक ऑफ इंडिया की। बैंक ऑफ इंडिया जो कि एक इंडियन ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे दुनिया भर के बहुत सारे पॉपुलेशन का जो है सेविंग अकाउंट है। तो आप लोग इस बैंक की हेल्प से जो है इजीली Business Loan apply कर सकते हो। तो यहाँ पे कुछ बातों को समझने की सबसे ज़्यादा आप लोगों को ज़रूरत है। जहाँ पे सबसे पहले बता देता हूँ कि बैंक ऑफ इंडिया से जो Business Loan लोग लोगे आप लोग apply जो है वो आप लोग ऑनलाइन तरीके से पूरी तरह नहीं कर पाओगे, मतलब पूरा का पूरा ऑनलाइन नहीं कर पाओगे। कहने का मतलब ये है क्योंकि यहाँ पे कुछ चीज़ें ऑनलाइन है, कुछ चीज़ें ऑफलाइन है। ऑनलाइन में ज़्यादा से ज़्यादा शायद आपको डिटेल्स वगैरह पता चलेगी, इसके बारे में मैं आपको आगे बता दूंगा, बट आपको क्या चीज़ें ऑफलाइन करनी होगी ये ध्यान से आपको सुनना होगा। इसी के साथ में जिनका अकाउंट पहले से बैंक ऑफ इंडिया में है वो तो डेफिनेटली इस वीडियो को देखिए देखिए, क्योंकि आप लोगों के लिए तो ये वीडियो बनाई भी जा रही है ताकि आप लोग जो है Business Loan को ले सके। बट जो लोग नए लोग हैं या फिर जिनका अकाउंट बैंक ऑफ इंडिया में नहीं है, अगर आप लोग भी लेना चाहते हो bank of India से Business Loan और अगर आपके पास फिलहाल कोई अकाउंट नहीं है तो आपको मैं बताऊंगा कि आपको क्या कुछ चीज़ें करनी होगी जिससे आपको Business Loan मिल सकता है। हाँ, इतना ज़रूर फर्क है कि जो एग्जिस्टिंग कस्टमर को जो बेनिफिट मिलेगा, जैसे कि उनको लोन थोड़ा जल्दी मिल जाएगा आपके मुकाबले, लेकिन आपको भी मिल जाएगा, इस बात की अश्योरिटी डेफिनेटली है। तो ये सारी बातों को समझने के लिए आपको एक चीज़ बहुत ध्यान से करनी होगी, वो करना होगा इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर एंड तक देखना होगा। अगर आप लोग अभी तक मेरी इन बातों को सुन रहे हो तो इसका मतलब आप लोग पक्का लोन लेना चाहते हो और आप लोग loan apply करना चाहते हो। तो loan apply करने के लिए apply करना होगा आपको कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स जो कि इस वीडियो में बताया जाएगा। तो स्टेप्स को ध्यान से फॉलो करना, एक एक स्टेप आपके लिए बहुत कीमती है जानना, तो प्लीज सारे स्टेप्स को ध्यान से वैसे ही फॉलो करना जैसे मैं बताऊंगा। इसी के साथ में अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हो, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो, तो सबसे पहले आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक करना है। और वीडियो को लाइक करना है बहुत ज़्यादा ज़रूरी, क्योंकि जब आप लोग इस वीडियो को लाइक करोगे तो एक मोटिवेशन तो मिलेगा ही हमें कि हम आप लोगों के लिए और भी ऐसे डेली बेसिस पर वीडियो बनाते रहें, हमेशा आप लोगों की हमेशा मदद करते रहें और ऐसे ही आप लोगों के लिए हेल्पफुल वीडियोस बनाते रहें, जिसके लिए आपको एक लाइक करना तो बनता है। साथ ही में शेयर बटन पर टैप करना है, इस वीडियो को शेयर कर देना है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, जो भी आपका फ्रेंड ग्रुप है या फिर जो भी आपका जो है मेंबर्स ग्रुप है उस सभी के साथ में शेयर करो, क्योंकि अगर आपको लोन की नीड है तो उनको भी होगी। साथ ही में सब्सक्राइब बटन पर टैप करना है, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, कॉमेंट बॉक्स में जाना है, यहाँ पर लिखना सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम, किस जगह से वीडियो देख रहे हो, साथ ही लोन लेने का मेन कारण क्या है ये भी हमें नीचे कॉमेंट्स में लिख के बता देना है।
तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारा मेन वीडियो और जानते हैं कि कैसे आप लोग बैंक ऑफ इंडिया से जो है बिजनेस लोन किस प्रकार से apply कर सकते हो और क्या करना होगा इसके लिए और क्या क्या कुछ चीज़ें आपको स्टेप्स के हिसाब से फॉलो करनी होगी। तो बता देता हूँ, ये है हमारी मेन वीडियो जो कि फिलहाल आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं। वीडियो के जस्ट नीचे ये होता है टाइटल। ये जो टाइटल है आप लोगों ने सबसे पहले इस टाइटल पे क्लिक करना है। टाइटल पे क्लिक करते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जैसे ही खुल जाए थोड़ा सा आपको ऊपर बढ़ना है, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये Website Link. ये जो Website Link मैंने अंडरलाइन की हुई है, आपने सबसे पहले इस Website Link पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस Website Link पे क्लिक करते हो, जो लिंक है आपकी ऑटोमेटिक गूगल के वेब ब्राउजर से यानी गूगल के सर्च ब्राउजर से ऑटोमेटिक कनेक्ट कर जाते हो और आपके सामने शो कर जाएगा गूगल का एक सर्च रिजल्ट। तो ये जो गूगल का सर्च रिजल्ट शो कर रहा है ये तभी शो करेगा जब डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे जाके आप लोग क्लिक करोगे, लिंक से रिडायरेक्ट करोगे, तभी आप लोगों के सामने जो है गूगल का सर्च रिजल्ट शो करेगा। जहाँ पर जो ये फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिल रही है Loanpaao डॉट इन की, आप लोगों ने सिंपली इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है और जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट पर क्लिक करोगे सिंपली पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पर एंड वहाँ के हेल्प से हम लोग जानेंगे कि कैसे आप लोग बैंक ऑफ इंडिया से बिजनेस लोन किस प्रकार से लेने वाले हो और apply करने वाले हो। और इसी के साथ मैं बता देता हूँ, अगर आपको नहीं पता कि जो बैंक ऑफ इंडिया है एक ऑफिशियल फाइनेंशियल ब्लॉक प्लेटफॉर्म है, जहाँ पे आपको दुनिया भर की इतनी भी लोन से रिलेटेड जो भी आपको जो है लोन फाइनेंस से रिलेटेड जितनी भी लोन्स एप्लीकेशन को apply करना है उसके बारे में मिलती है आपको ए टू जेड इन्फॉर्मेशन और मेथड्स क्या हैं उसके apply करने के सारी जानकारी। तो एक तरीके से जब आप लोग विजिट करते हो तो आपका पहला स्टेप पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाता है। अब हम बढ़ते हैं अपने सेकंड स्टेप की ओर। तो मैं बता दूँ, आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर होगा जिसको आप लोग डेली बेसिस पे इस्तेमाल करते होगे। एग्जाम्पल के लिए मेरे फ़ोन में क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, इसको मैं डेली बेसिस पे यूज़ करता हूँ। आपके भी फ़ोन में जो भी कोई ब्राउजर है आप उसका सिंपली इस्तेमाल कर सकते हो। करना क्या है, आप लोगों ने अपने फ़ोन का ब्राउजर ओपन करना है। जैसे ही ब्राउजर ओपन करते हो गूगल का सर्च इंटरफेस खुल जाएगा, जहाँ पे गूगल के इस सर्च इंटरफेस में जो सर्च बार है आपको सिंपली इस पर टैप करना है। टैप करने के साथ ही अब मैं जो यहाँ पे आपको वर्ड बता रहा हूँ, इस वर्ड को आके आप लोगों ने सिंपली सर्च करना है, जो कि है Loanpaao डॉट इन। आप लोगों ने ये वर्ड डालना है गूगल के वेब ब्राउजर पर और सिंपली कर देना है सर्च। तो जैसे ही आप Loanpaao डॉट इन डाल के सर्च कर दोगे, गूगल का सर्च रिजल्ट आ जाएगा आप लोगों के बीच में, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फर्स्ट वेबसाइट Loanpaao डॉट इन का। तो मैं पहले बता देना चाहता हूँ कि एग्जैक्ट आपने कीवर्ड क्या लिखना है गूगल पे आके, आपको जाके गूगल पे ये कीवर्ड सर्च करना है Loanpaao डॉट इन। और इसको मैंने जिस तरीके से लिखा हुआ है ना, आपको भी जाके एग्जैक्ट वैसे लिखना है। ध्यान रहे इस वर्ड को लिखने में कोई भी गलती या मिस्टेक नहीं करना है, वरना आप लोग किसी न किसी गलत प्लेटफॉर्म पे रीडायरेक्ट कर सकते हो। तो इस बात का आप लोगों ने बहुत ज़्यादा और अच्छे से खास ख्याल रखना है। Loanpaao डॉट इन डाल के आप जैसे ही सर्च कर दोगे तो यहाँ पे गूगल का सर्च रिजल्ट आ जाता है, जहाँ पे आपको देखने को मिलेगी ये फर्स्ट वेबसाइट Loanpaao डॉट इन की। तो सिंपली आप लोगों ने इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है, यानी इसी वेबसाइट पर टैप करना है। और जब आप लोग इस वेबसाइट पर क्लिक कर लोगे तो सिंपली पहुंच जाओगे वेबसाइट के अंदर और फिर हम लोग जानेंगे कि आप लोग कैसे लोन को apply करना है। तो इसके लिए वेबसाइट पर कर देते हैं टैप। तो जैसे ही आप लोग वेबसाइट पर टैप कर दोगे थोड़ा सा आपको वेट करना है, जहाँ पे हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी Loanpaao डॉट इन की और इसका मेन होम पेज खुल के आ जाएगा। तो जैसे ही मेन होम पेज खुल के आ जाए थोड़ा सा आपको वेट करना है। इसके बाद मिलता है लेफ्ट साइड में थ्री बार्स का ऑप्शन, जिस पर आपको करना होगा सिंपली क्लिक। क्लिक करोगे काफ़ी सारे यहाँ पे आपको अलग अलग लोन के ऑप्शन मिलेंगे, जिनमें से आपको सिंपली bank loan का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है। तो जैसे ही bank loan के ऑप्शन में टैप करोगे, बैंकिंग से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल्स होंगे आपके इस वेबसाइट के अंदर आपके स्मार्टफोन में शो होने लग जाएंगे। इसके बाद राइट साइड में सर्च करना है, यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे जाके आप लोगों ने एक वर्ड सर्च करना है, जिस वर्ड का नाम है बैंक ऑफ इंडिया। ये वर्ड डाल के आपको सिंपली सर्च कर देना है इस वेबसाइट के अंदर। जैसे ही डालोगे तो आपको पहला आर्टिकल मिलेगा कि बैंक ऑफ इंडिया से पर्सनल लोन कितना है, कैसे मिलता है वो। दूसरा आर्टिकल मिलेगा बैंक ऑफ इंडिया से स्टेट बैंक के बारे में, और ऐसे करते करते मिलेंगे। तो हमें बैंक ऑफ इंडिया जो है बिजनेस लोन डालना है एक बार, तो हम डालते हैं।
तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि आ चुका है हमारे सामने Bank Of India Se Business Loan किस तरीके से ले और किस तरीके से apply करे। और ये जो सेकंड आर्टिकल आप लोगों को दिख रहा है जो कि है boi यानी Bank Of India Se Business Loan Kaise Le, आपको इसी आर्टिकल पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस आर्टिकल पे क्लिक करोगे आर्टिकल ओपन होगा, जानकारी मिलेगा बैंक Of इंडिया क्या है, Bank Of India Se Business Loan कितना दिया जा सकता है, किस टाइप से इसके नाम को रिप्रेजेंट किया जाता है, डॉक्यूमेंटेशन, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, apply करने का तरीका और जो भी जानकारी आपको चाहिए वो पूरी जानकारी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। तो पूरी जानकारी को पढ़ने के लिए जो है आप लोग पूरा रीड कर सकते हो, जहाँ पे आप लोग टाइम निकाल के अच्छे से पढ़ लोगे तो आपके डाउट्स वगैरह भी क्लियर हो जाएंगे और क्या apply करने के तरीके हैं वो भी आपको अच्छे से पता चल जाएंगे। इसके बाद जो ये apply करने का बटन है apply now का, आपको सिंपली इस पर टैप करना है। जैसे क्लिक करोगे आप लोग पहुंच जाओगे Bank of India business loan के एक ऑनलाइन पोर्टल सेक्शन पे। फिर वहां पहुंचने के बाद आपको क्या, आपको क्या करना होगा इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो इसके लिए आपको apply now के बटन पे कर देना है टैप। तो जैसे ही आप लोग apply now के बटन पर टैप करते हो आप सिंपली पहुंच जाते हो Bank Of India के एक ऑनलाइन पोर्टल सेक्शन में, जो कि कुछ इस तरीके से शो करता है। तो मैं पहले बता देता हूँ जिनका अकाउंट पहले से Bank Of India में है और जो नेट बैंकिंग यूजर्स हैं उनको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में मिलेगा आपको थ्री बार्स का ऑप्शन, इस पर आपको सिंपली करना है क्लिक। क्लिक करोगे यहाँ पे आपको काफ़ी सारे अलग अलग ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जहाँ पे नीचे आपको जो है एक लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। उस लॉगिन के ऑप्शन पे जाके आपको अपनी सिंपली कस्टमर आईडी डालनी है और पासवर्ड डालना है और आप लोग इजीली Bank Of India में लॉगिन कर जाओगे, पर जिनका अकाउंट पहले से है मतलब नेट बैंकिंग वाला। अब बात करते हैं यहाँ पे बिजनेस लोन के बारे में। तो देखो यहाँ पे जो है एमएसएमई, देखो यहाँ पे होता क्या है कि जो बिजनेस लोन दिया जाता है किसी भी बैंकिंग से रिलेटेड आप जानोगे बिजनेस कॉर्पोरेशन वाले लोन के लिए, तो वहाँ पे बिजनेस लोन की जगह नाम देते हैं एमएसएमई लोन। तो ये एक तरीके का ऐसा होता है जो कि एक एमएसएमई कैटेगरी, कैटेगरी में आता है। तो यहाँ पे देखते हो तो ट्रेड कनेक्शन और सारी जानकारी यहाँ पे मिल जाती है। स्कीम्स के थ्रू जो है यहाँ पे एमएसएमई दिया जाता है, यानी बिजनेस लोन जो है काफ़ी टाइप के बिजनेस होता है, जैसे कि आपको पता है इसी में सेल्फ एम्प्लॉयड को भी जोड़ा जाता है। तो अगर आपको किस बेसिस पे लोन चाहिए उनके अलग अलग कैटेगरी जो है यहाँ पे डिसाइड किए गए हैं, जिनको स्कीम के नाम से बोला जाता है। देखो यहाँ पे आपको सबसे पहले मिलता है Bank of India star Arogyam, Sanjeevani health care, T U scheme, e rickshaw मतलब एमएसएमई बिजनेस लोन। इसके अलावा और भी बहुत सारे लोन होते हैं जिसको आप लोग ईजिली जो है इस्तेमाल कर सकते हो। अब यहाँ पे ऐसा कोई पर्सनल बिजनेस लोन नहीं है, लेकिन हाँ गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड क्या है इसके द्वारा ये भी यहाँ पे आपको पूरी जानकारी मिल जाती है, जो कि प्रधानमंत्री के कुछ कोर्स होते हैं, लेकिन अगर आप उसके लिए एलिजिबल होगे तो ही मिलेगा। हालांकि अगर बात करते हैं यहाँ पे जितने भी आपको जो स्कीम्स वगैरह बताए जा रहे हैं या फिर जितने लोन्स वगैरह बताए जा रहे हैं, सपोज करो कि यहाँ पे आप एक कोई चूज़ करते हो तो यहाँ पे चूज़ करोगे तो इसके बारे में जो है आपको जानकारी मिलने के बजाय जो है पूरी पूरी बस इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी कि आपको कितना लोन दिया जा सकता है, एलिजिबिलिटी क्या होगी, वैलिडिटी क्या होगी, कितना फैसिलिटी है, क्वांटम ऑफ लोन क्या होगा, वो सब सारी जानकारी यहाँ पे आपको मिलेगी। बट अगर मेन बात करते हैं apply का, तो आपको घुमा फिरा कर एक ही जगह पर जाना होगा apply के लिए, वो है सबसे नीचे जाना है आपको। और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है जो कि है कॉन्टैक्ट अस का सिंपली, और इस टोल फ्री नंबर पे आप लोगों ने कॉल करके जो है आपको एप्लीकेंट फॉर्म के जो है एक रिक्वेस्ट को अपील करना पड़ता है। ये ऐसा इसलिए है क्योंकि बैंक जो भी जितने भी बैंक कॉपरे-, बैंकिंग कॉर्पोरेशन है वो ऑनलाइन तो शिफ्ट हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पे जो है बहुत सारे जो फेक और फ्रॉड काम की वजह से तो है इससे अवेयर रहने के लिए जिनको वाकई में ही लोन चाहिए उनके लिए एप्लीकेंट फॉर्म प्रोवाइड करवाते हैं और जिसके लिए ये टोल फ्री नंबर यहाँ पे अवेलेबल है। तो आप इस टोल फ्री नंबर को यूज़ करके जो है बेसिकली आप उनको बता सकते हो कि आपको एमएसएमई लोन की आवश्यकता है, यानी बिजनेस लोन की आवश्यकता है। वो आपको आपकी एलिजिबिलिटी और क्राइटेरिया आपके डॉक्यूमेंटेशन के बेसिस पे बता करके उसके बाद बताएंगे कि हाँ आप अगर लोन के लिए एलिजिबल हैं तो आपको एप्लीकेंट फॉर्म दिया सकता है और एंड अगर आप उसको फिल कर दोगे तो आप लोग इजीली loan apply कर सकते हो और डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या चाहिए वो भी आपको कस्टमर टीम खुद बता देगी। और ये दोनों के दोनों एग्जिस्टिंग कस्टमर और न्यू कस्टमर दोनों पे ही वैलिडेट है। तो उम्मीद है इस वीडियो में आगे चीज़ आपको पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी सवाल है नीचे कमेंट से पूछे, डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम के लिंक वहाँ भी जान सकते हैं, या फिर मैं।